नमस्कार दोस्तों, lalit jyotish samadhan में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे bhagyashali dhatu के बारे में। हर राशि के लिए उसके कारक तत्वों के अनुसार कोई ना कोई धातु bhagyashali होती है। देखिए, यहां हम किसी रत्न के बारे में बात नहीं कर रहे, हम बात कर रहे हैं धातु के बारे में। अगर कोई रत्न धारण करना हो तो उसमें काफी सारी चीजें देखनी पड़ती हैं, लेकिन अगर किसी राशि की कोई त्रिकोण की धातु हम धारण निश्चित तौर पे कर सकते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं कुछ मुख्य बातें बता दूं जो सभी भाई बहनों को करनी चाहिए। जितनी भी हमारी माताएं बहनें हैं उनको यहां मैं ये सलाह दे दूं कि कानों में आप कभी भी डायमंड ना पहने, कानों में आप कभी भी चांदी ना पहने, कानों में कभी भी आर्टिफिशियल ना पहने और ना ही अपनी ऐसी बेटियों को पहनाएं जिनकी शादी करनी है। काने में सिर्फ, कानों में सिर्फ आपको gold की हैंगिंग बाली पहनानी है और कुछ नहीं पहनना ना पहनाना। ऐसी माताएं और बहनें जो अपने बच्चों के लिए बहुत परेशान रहती हैं कि शादी नहीं हो रही बेटी की, वो कानों में gold की बाली जरूर पहना कर रखें। ये काम जरूर करें। दूसरी बात, पैरों में सोना ना पहने, पैरों में सोना नहीं पहनना चाहिए पायल के रूप में। एक और मुख्य बात, आजकल मैं देखता हूं कि काफी सारे शादी ब्याह में डायमंड का बहुत प्रचलन चला हुआ है, डायमंड की रिंग पहनने का। अगर किसी व्यक्ति की kundali में शुक्रदेव अच्छी पोजीशन में नहीं है और खराब फल देने पर उतारू हैं, तो यह डायमंड की रिंग आपके तलाक तक का कारण बन सकती है। तो शादी ब्याह में आप सोने का ही प्रयोग करें, रिंग के रूप में gold की रिंग का ही प्रयोग करें। अगर डायमंड का आपको शौक है तो डायमंड की रिंग आप ओकेजनल पहन सकते हैं कभी-कभी, लेकिन रेगुलर अगर आपको पहननी है तो डायमंड की रिंग आप बिल्कुल भी नहीं पहनेंगे। चलिए अब वीडियो की तरफ चलते हैं। ये कुछ मैंने सलाह दी, आप सभी भाई बहन इसको जरूर आजमाएं। देखिए दोस्तों, जो धातु होती है किसी भी राशि की, जो मुख्य धातु होती है, इसे आप चेन के रूप में पहन सकते हैं, इसका कोई ब्रेसलेट या कड़ा पहन सकते हैं, इसकी आप रिंग पहन सकते हैं, इसकी आप अंगूठी पहन सकते हैं। मैं यहां आपको बहुत साधारण भाषा में बताऊंगा कि Kis Rashi Ke Liye kon si dhatu पहनना शुभ होता है।
सबसे पहले हम बात करते हैं मेष राशि की। तो देखिए दोस्तों, मेष राशि के लिए तांबा या सोना पहनना बहुत ही शुभ होता है। मेष राशि के लोग किसी ना किसी प्रकार से, चाहे वो कड़े के रूप में, अंगूठे के रूप में, तांबा या सोना जरूर पहने। अब बात करते हैं हम वृष राशि की, वृषभ राशि की। तो वृषभ राशि के लोगों के लिए जो धातु शुभ है वो है चांदी, स्टील और लोहा। लोहे की आपने छल्ला सुना होगा बीच वाली रिंग में पहनने के लिए, तो अगर आप इसे पहनना चाहते हैं तो उल्टे हाथ की बीच वाली उंगली में पहनेंगे। चांदी की आप चेन पहन सकते हैं, चांदी का ब्रेसलेट पहन सकते हैं। चलिए अब हम चलते हैं मिथुन राशि की तरफ। तो मिथुन राशि के लिए जो शुभ धातु है वो है चांदी, लोहा और स्टील। ऐसे भाई और बहन जिन्हें बुध से संबंधित समस्या है वो स्टील का बिना जोड़ वाला छल्ला अपने सीधे हाथ की सबसे छोटी उंगली में पहन सकते हैं। चांदी की चेन पहन सकते हैं, चांदी का ब्रेसलेट पहन सकते हैं, या फिर लोहे का जो रिंग आती है वो अपने उल्टे हाथ की बीच वाली उंगली में पहन सकते हैं। बात आ गई अब कर्क राशि की। कर्क राशि के लोगों को मैं ये सलाह देना चाहूंगा कि चांदी जरूर पहने, चांदी किसी ना किसी रूप में जरूर पहने, क्योंकि ये आपके लिए बहुत ही ज्यादा शुभ होती है। ठीक है जी। चांदी के बाद आप पहन सकते हैं तांबा या सोना, इसको भी आप किसी ना किसी रूप में धारण कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं सिंह राशि की। सिंह राशि के जो स्वामी हैं वो सूर्यदेव हैं, तो सोना आपके लिए बहुत ही शुभ है। सोने की आप चेन जरूर पहने, नहीं तो एक छल्ला बनवाकर अंगूठे के साथ वाली उंगली में या सबसे छोटी उंगली के साथ वाली उंगली में धारण करें। तांबे का छल्ला भी आप पहन सकते हैं और एक तांबे का कड़ा तो आप जरूर पहने अपने सीधे हाथ में मंगलवार के दिन। अब हम बात करते हैं कन्या राशि के बारे में। तो देखिए, कन्या राशि के लिए भी लोहा बहुत शुभ होता है। ठीक है, लोहे की रिंग आप पहन सकते हैं और चांदी भी बहुत शुभ है और इसी के साथ स्टील का प्रयोग भी आप निश्चित तौर पर कर सकते हैं। बात आ गई अब तुला राशि की। ठीक है, तुला राशि अट्रैक्शन की राशि है, सुंदरता की राशि है। चांदी आप लोगों के लिए बहुत शुभ है, चांदी बहुत ही अच्छी है। आप जीवन में समस्याओं से जूझ रहे हैं, मानसिक समस्याओं से, तो चांदी का प्रयोग आप जरूर करें। और एक नाव की कील का जो छल्ला आता है लोहे का, वो लेकर शनिवार की रात को ओम शं शनिश्चराय नमः मंत्र का जाप करते हुए अपने उल्टे हाथ की बीच वाली उंगली में से धारण करें। देखिए, उंगली को ध्यान में रखना बहुत जरूरी है। अगर आपने लोहे का जो छल्ला है वो किसी सूर्य की उंगली में धारण कर लिया तो फायदा नहीं होगा, इसीलिए उंगली का विशेष महत्व है।
बात करते हैं हम वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि के स्वामी हुए मंगल, आप लोगों के लिए तांबा बहुत अच्छा रहेगा। तांबे के साथ आप सोना और चांदी भी पहन सकते हैं। चांदी आपके भाग्य पक्ष की मान भाग्य पक्ष के लिए है, तो चांदी का कोई रिंग हो गई, कोई ब्रेसलेट हो गया, कड़ा हो गया, चेन हो गई, इस तरह की चीज़ पहन सकते हैं। साथ में तांबा और सोना भी बहुत शुभ है आप लोगों के लिए। अब हम बात करते हैं जी धनु राशि की, ठीक है। धनु राशि के लिए सोना बहुत ही ज़्यादा शुभ होता है। सोने की कोई ना कोई चेन, नहीं तो कोई छल्ला आप पहने। सोना नहीं ले सकते तो तांबा पहनिए, वो भी उतना ही काम करेगा, ठीक है। लेकिन ये सब चीज़ें बिना जोड़ की होनी चाहिए, जोड़ इनका खुला नहीं होना चाहिए। चलिए दोस्तों, अब शनिदेव की राशि की बारी आ गई मकर राशि की। तो मकर राशि के लिए तो लोहा बहुत ही शुभ है और उल्टे हाथ की बीच वाली उंगली में आप बिना जोड़ का लोहे का एक छल्ला पहनिए शनिवार की रात को ओम शं शनिश्चराय नमः मंत्र का जाप करते हुए। साथ में आप स्टील पहने, ये भी आपके लिए बहुत शुभ रहेगी। अब शनिदेव की प्रिय राशि की बारी आ गई, ये है जी कुंभ राशि। तो कुंभ राशि में भी आप मकर राशि की तरह लोहे का छल्ला बीच वाली उंगली में पहनिए और स्टील भी आप निश्चित तौर पे धारण कर सकते हैं। साथ ही चांदी भी आपके लिए पूर्ण रूप से शुभ रहेगी। बात आ गई अब मीन राशि की, अंतिम राशि मीन राशि, बृहस्पति देव इसके स्वामी हैं। तो आप लोगों के लिए सोना, चांदी और तांबा तीनों ही शुभ है। तीनों में से किसी ना किसी चीज का छल्ला या कोई कड़ा हो गया, ब्रेसलेट हो गया या चेन आप पहन सकते हैं। ये सब चीजें आपके लिए निश्चित तौर पर शुभ रहेंगी। देखिए दोस्तों, ऐसे भाई और बहन जिनको अपनी राशि नहीं पता, यही नहीं पता कि डेट ऑफ बर्थ क्या है, तो जिस नाम से आपको पुकारा जाता है, ठीक है, जैसे किसी का नाम अनिल है, तो जिस नाम से आपको पुकारा जा रहा है वो नाम का आपके ऊपर प्रभाव होता है, आप उसे अपनी राशि मान सकते हैं। और ऐसे भाई बहन जिनको कुछ भी नहीं पता, वो अपने जीवन में चांदी का प्रयोग कर सकते हैं। चांदी का एक छल्ला बनवाकर जिन भाई बहनों की जिंदगी में प्रेम संबंधी समस्याएं हैं वो अपने अंगूठे में धारण करें, और जिनको मानसिक समस्याएं हैं वो अपनी सबसे छोटी वाली उंगली में से धारण कर सकते हैं, कनिष्ठिका में। दोस्तों, यहां मैं एक सलाह आपको जरूर देना चाहूंगा। ऐसी माताएं और बहनें जो आर्टिफिशियल ज्वेलरी का बहुत ज्यादा इस्तेमाल करती हैं वो ना करें। हाँ, आर्टिफिशियल ज्वेलरी को आप कभी-कभी पहन सकती हैं कहीं आने जाने के लिए, लेकिन रेगुलर पहनने के लिए इसे बिल्कुल इस्तेमाल ना करें।
तो दोस्तों, आज हमने बात करी कि Kis Rashi Ke Liye kon si dhatu bhagyashali होती है, साथ ही कुछ सभी लोगों के लिए सलाह बताई। तो दोस्तों, वीडियो आपको पसंद आए तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए अगर आप पहली बार lalit jyotish samadhan पर आए हैं। इस वीडियो को आप अपने दोस्तों और रिश्तेदारों तक पहुंचाइए ताकि वो फ्री में इसका लाभ उठा सकें। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ इसी तरह की कुछ दुर्लभ जानकारियों के साथ मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेना चाहूंगा। नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम।